नमस्कार मैं उश्री खर्दीप और आप देख रहे हैं जीपेंट 24 सराइपाली में नौ निर्मित प्रसिद कुमकुम हॉस्पिटल पर SDM ने छापा मार कारिवाई कर हॉस्पिटल को सील कर दिया है वहीं हॉस्पिटल संचालक प्रवीड शर्मा मौके से नदारद रहे वहाँ समुद कलेक्टर के पास शिकायत मिली थी कि हॉस्पिटल संचालक फरजी डॉक्टरी डिगरी के सहारे सराइपाली शहर में कुमकुम हॉस्पिटल के नाम पर संचालित किया जा रहा है जिसमें बिनानुमती के ओपरेशन यो 36 गड़ मेडिकल काउंसिलिंग में रजिस्ट्रेशन ना होनी की बात कही गई थी वहीं अब स्वास्त विभाग पर भी सवाल उठना लाजमी है ये शहर के बीचों बीच इतना बड़ा होस्पिटल संचालित कैसे हो रहा है और इसकी जानकारे विभाग के अधिकारियों को कैसे नहीं वहीं लिहाजा कुमकुम हॉस्पिटल के OPD, X-ray, ICU, सहिद पूरे अस्पिताल को सील करके संचालिक की तलाश की जा रही है अभी के लिए बस इतना है पागी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें GBN24 ये है Genesis Media Network और आप देख रहे हैं GBN24 News